Hello student, मैं एस एन प्रजापति Dream classes के एक नए वीडियो में आपका पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, जैसा कि आप देख रहे हैं Probability, और ये Probability का इंट्रोडक्शन का दूसरा पार्ट है और इंट्रोडक्शन के इस दूसरे पार्ट में हम आपको Conditional probability यानी sapratibandh prayikata के बारे में बताएंगे। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप देख सकते हैं Conditional probability क्या होता है, तो Conditional probability को sapratibandh prayikata या सप्रतिबंधी प्रायिकता भी कहते हैं। तो यहाँ पर जरा देखें क्या लिखा है, माना दो घटनाएं ई तथा एफ हैं, तब घटना ई की प्रायिकता को प्रतिबंधी प्रायिकता कहते हैं यदि घटना एफ पहले ही घट चुका हो। यानी अगर दो घटनाएं इस प्रकार से हो ई और एफ कि एक घटना एफ पहले ही घट चुकी हो, तो ई की प्रतिबंधी प्रायिकता को पी ई बाई एफ द्वारा प्रदर्शित करते हैं तथा इसे निम्न प्रकार से परिभाषित करते हैं। जरा देखें, P E by F equal to number of element in intersection E and F upon number of element in F. तो स्टूडेंट आपको बता दें कि Conditional probability का एग्जाम्पल, Conditional probability में क्या होता है कि एक घटना घटने के बाद दूसरी घटना घटती है। जैसे कि यहां पर जरा देखें, दो घटना ई और एफ हैं, तो घटना एफ के घट चुकने के बाद घटना ई के घटने की प्रायिकता को प्रतिबंधी प्रायिकता कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप सोच सकते हैं कि एक बैग है, एग्जाम्पल जैसे लें कि एक बैग है और उसमें 10 कार्ड हैं, 10 पत्ते हैं और प्रत्येक पत्ते पर 1 से लेकर 10 तक के अंक अंकित है। यानी पहले पत्ते पर 1, दूसरे पर 2, तीसरे पर 3, चौथे पर 4 और इसी तरह से 10वें पर 10 का अंक अंकित है। इन दसों पत्तों को एक बैग में रख दिया गया और उनको अच्छे से मिक्स कर दिया गया। अब आपसे कहा गया कि कोई एक पत्ता निकालें। आपने एक पत्ता निकाला और पाया क्या कि उस पर 3 से अधिक अंक आया है, यानी जो पत्ता आपने निकाला उस पर 3 से अधिक अंक अंकित है। तो अब अगर आपको यह कहा जाए कि पत्ती पर सम अंक आने की प्रायिकता क्या है, तो यह Conditional probability का प्रॉब्लम हो जाएगा, यानी Conditional probability बन जाएगा, sapratibandh prayikata हो जाएगा। एक बार फिर से सुने एग्जाम्पल, जैसे कि एक बैग है, उसमें 1 से लेकर 10 तक अंक वाले 10 पत्ते रखे गए हैं। किसी एक पत्ते को आपको निकालना है और यह पहले से ज्ञात हो कि ऊपर आने वाला अंक 3 से अधिक है। और अगर आपसे कहा जाए कि पर एक पत्ता निकाला जाता है उस पर सम अंक आने की Prayikata ज्ञात कीजिए। तो सम अंक आने की Prayikata sapratibandh prayikata कहलाएगी। तो यहाँ पर जरा देखिए, sapratibandh prayikata अगर मान लिया ई का निकालना है और जबकि यह घटना पहले ही घट चुकी है, तो इसका फार्मूला होता है number of element in intersection E and F upon number of element in F. कहने का मतलब क्या हुआ, दोनों घटनाओं में कॉमन एलिमेंट की संख्या और बटे जो घटना घट चुकी है उसके एलिमेंट की संख्या से डिवाइड कर देंगे, Conditional probability प्राप्त हो जाता है। या इसमें जरा देखें, इसमें क्या है कि अगर हम number of sample space, number, number of element in sample space से भाग कर दें, अंश और हर में दोनों में क्या कर दें, एन एस से भाग कर दें, तो ये क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा probability of E intersection F, और नीचे क्या आ जाएगा, Probability ऑफ एफ। क्यों? क्योंकि N of F upon N of S, यानी number of element in F upon total number of element in sample space क्या हो जाएगा, पी ऑफ एफ हो जाएगा। और इसी तरह से यहां पर probability of E intersection F हो जाएगा। स्टूडेंट यहां पर ध्यान देना योग्य यह है कि यहां पर एफ की जो Probability है वह जीरो नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि यहां पर हर में पी एफ है तो इसकी वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। स्टूडेंट अब आते हैं Conditional probability के, देखेंगे कुछ प्रॉपर्टीज हैं। यहां पर जरा देखें, कंडीशनल यानी sapratibandh prayikata ke gun यानी प्रॉपर्टीज। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है, कहते हैं कि देखेंगे यस की Conditional probability वन होती है, यानी पूरे सैंपल स्पेस की Conditional probability वन, यानी P of S by F equal to one. और दूसरा प्रॉपर्टी जरा देखें, P of A union B by F, यानी ए यूनियन बी की Conditional probability क्या हो जाएगा, ए की Conditional probability प्लस बी की conditional probability minus A intersection B की Conditional probability. स्टूडेंट अभी हम इन प्रॉपर्टीज को प्रूव कराएंगे। यहां पर जरा देखिए एक खास बात, खास बात में क्या है रिमार्क कि यदि ए और बी परस्पर विसंधित हो, इस विसंधित का मतलब डिसजॉइंट, कहने का मतलब क्या हुआ, ए और बी में कोई एलिमेंट कॉमन नहीं है, अर्थात ए इंटरसेक्शन बी फाई। तो यहां पर जरा देखिए ए और बी क्या है, परस्पर डिसजॉइंट है। डिसजॉइंट का मतलब इनकी इंटरसेक्शन में कोई चीज कॉमन नहीं है, ए का एलिमेंट दूसरा रहेगा, बी का एलिमेंट दूसरा रहेगा। तो अब यहां पर क्या हो जाएगा, देखेंगे यही फार्मूला क्या है कि P of A union B of F, यानी ए यूनियन बी की Conditional probability क्या हो जाएगा, P of A by F plus P of B by F minus P of A intersection B by F होता है। लेकिन यहाँ पे ये क्या हो गया, डिसजॉइंट होने के नाते ए इंटरसेक्शन बी क्या हो गया, फाइव हो गया। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इसकी Probability जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पर मिलेगा P of A union B over F equal to P of A by F plus P of B by F, यानी ए यूनियन बी की Conditional probability इक्वल टू हो जाएगी ए की Probability प्लस बी की Probability. और स्टूडेंट Conditional probability का जो तीसरा प्रॉपर्टी है वह जरा देखेंगे, P of E by F, E not by F है, यानी ई के न घटने की sapratibandh prayikata इक्वल टू वन माइनस ई के घटने की sapratibandh prayikata. तो अब स्टूडेंट हम प्रतिबंध prayikata के गुणों को तो देख लिए, लेकिन अब आइए एक एक प्रतिबंध prayikata के गुणों को प्रूव करते हैं। तो इसमें जरा देखें, सबसे पहले जो पहली प्रॉपर्टी है, पहली प्रॉपर्टी को हम लोग प्रूव करेंगे। तो पहली प्रॉपर्टी sapratibandh prayikata का है। यहां पर जरा देखें, एक एक प्रॉपर्टी को हम आपको प्रूव करके दिखाएंगे। पहली प्रॉपर्टी P1 है, जरा देखेंगे Probability of S by F equal to one. तो Probability of S by F equal to one ये हमको प्रूव करना है। तो यहां पर जरा देखें, Probability ऑफ यहां पर एस बाई एफ का मतलब हो गया, यहां पर जरा देखें Probability of S by F, तो Conditional probability के डेफिनेशन से इसकी वैल्यू हो जाएगी, जरा देखेंगे N of S intersection F upon N of F. Conditional probability अभी हमने बताया आपको कि अगर ई बाई एफ है तो number of element in E intersection F था, यहाँ पर एस बाई एफ है तो number of element in S intersection F upon total number of element in F. तो जरा देखेंगे एस क्या है, सैंपल स्पेस है, सबसे बड़ा सेट है, और एफ क्या है, सैंपल स्पेस का कोई एक उप समुच्चय है, तो एफ छोटा है एस बड़ा है, तो दोनों का जब इंटरसेक्शन निकालेंगे तो ये किसके बराबर आएगा, एफ के बराबर आएगा। तो यहाँ पर जरा देखेंगे N of F upon N of F, N of F का मतलब क्या हुआ, number of element in set F and number of element in set F, तो ये दोनों इक्वल है तो इसकी वैल्यू कट कर वन आ जाएगी। इस तरह से पहली प्रॉपर्टी प्रूफ हो गई कि S probability of S by F यानी conditional probability of sample space equal to always one. तो स्टूडेंट इस तरह से पहली प्रॉपर्टी को प्रूफ किया जा सकता है। अब आते हैं दूसरी प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी को अब हम प्रूफ करेंगे। तो जरा देखें Conditional probability की जो दूसरी प्रॉपर्टी है वह है P two equal to P A union B over F equal to, देखेंगे यहाँ पर P of A by F plus P of B by F minus P of A intersection B by F. तो यह फार्मूला है, यह प्रॉपर्टी है। तो हम इसको क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। तो यहाँ पर जरा देखें, सेकंड को प्रूव करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे इसका एल एच एस, यानी पी ऑफ ए, इसका प्रूफ जरा देखें, P of A union B of F equal to, जरा देखें Conditional probability के डेफिनेशन लगाएंगे यहाँ पर हम। Conditional probability का डेफिनेशन क्या कहता है, सबसे पहले इन दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, यानी पी ऑफ, जरा देखेंगे इन दोनों का इंटरसेक्शन, यानी A union B intersection F upon P of F. अब जरा देखें यहाँ पर क्या होता है, यह इंटरसेक्शन डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है, तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। कहने का मतलब क्या हुआ, यह इंटरसेक्शन ए के साथ आएगा, यह इंटरसेक्शन बी के साथ भी आएगा। तो यहाँ पर जरा देखेंगे यह हो जाएगा P of A intersection F union, यहाँ पर जरा देखें B intersection F upon P of F. अब यहाँ पर जरा देखें, अभी हमने पढ़ा है कि दो सेट का यूनियन, यहाँ पर जरा देखें दो सेट का यूनियन पी ऑफ, देखेंगे यहाँ पर हो जाएगा A intersection F plus P of B intersection F minus P of, यहाँ पर जरा देखेंगे A intersection B, A intersection F intersection B intersection F यहाँ पर आएगा। देखें इस तरह से A intersection F intersection B intersection F, इस तरह से आएगा। तो यहाँ पर जरा ध्यान दें, अपॉन पी ऑफ एफ, यहाँ पर जरा ध्यान दें, यह हो जाएगा, इसको जब हम लोग लिखेंगे तो P of A intersection F plus P of B intersection F minus P of, यहाँ पर जरा देखेंगे ए इंटरसेक्शन एफ फिर whole intersection B intersection F है, तो यहाँ पर जब हम A intersection F intersection B intersection F की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा A intersection B intersection F, इस तरह से हो जाएगा इंटरसेक्शन एफ। अब यहाँ से हम करेंगे क्या, अपॉन पी एफ एफ, इसको तीन पार्टों में तोड़ लेंगे, एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, इसका भाग इसमें करेंगे, इसमें करेंगे और इसमें करेंगे। तो इस तरह से यहाँ से इसको हम लोग लिख सकते हैं P of A intersection F upon P of F, यहाँ पर जरा देखेंगे plus P of B intersection F upon P of F, यहाँ पर जरा देखें लिखेंगे minus P of A intersection B whole intersection F upon P of F. और इस तरह से इसकी Probability हो जाएगी P of A by F, यहाँ पर जरा देखें इसकी Probability हो जाएगी P of A by F plus P of B by F minus P of A intersection B by F. तो इस तरह से स्टूडेंट हम प्रॉपर्टी टू को भी प्रूफ कर सकते हैं। यहाँ पर जरा देखेंगे P of A union B, देखेंगे क्या आया है कि P of A union B by F equal to P of A by F plus P of B by F minus P of A intersection B by F. तो इस तरह से प्रॉपर्टी टू को भी हम प्रूव कर सकते हैं। अब आते हैं प्रॉपर्टी थ्री। तो प्रॉपर्टी थ्री जरा देखेंगे क्या कह रहा है कि P of E bar by F equal to one minus P of E by F, यानी घटना के न घटने की conditional probability equal to one minus घटना के घटने की Conditional probability. तो स्टूडेंट आइए देखते हैं Conditional probability का प्रॉपर्टी थर्ड। प्रॉपर्टी थर्ड क्या कहता है कि P of E naught by F equal to one minus P of E by F, यानी घटना की न घटने की sapratibandh prayikata बराबर वन माइनस घटना के घटने की sapratibandh prayikata. तो आइए देखते हैं कि इसको कैसे हम लोग प्रूव करेंगे, कैसे सिद्ध करेंगे। तो हम जानते हैं प्रॉपर्टी फर्स्ट। प्रॉपर्टी फर्स्ट क्या कहता था कि P of S by F, P of S by F equal to one, ये प्रॉपर्टी फर्स्ट यही था। तो यहां पर जरा देखें, माना माना सैंपल स्पेस यस की यस की कोई घटना, यस की कोई घटना कैपिटल ई है, तब तब जरा देखें क्या हो जाएगा, E intersection E naught equal to कितना, फाई। क्यों? क्योंकि ई नॉट यस में से ई को घटाने पर प्राप्त होता है। तो इसका मतलब ई नॉट और ई बिल्कुल क्या है, डिसजॉइंट है, इनका इंटरसेक्शन फाई आता है। और क्या होगा, अगर ई को ई नॉट के साथ मिला दें, मतलब यूनियन ले लें, तो यह किसके बराबर हो जाता है, यस के बराबर हो जाता है। तो यह इक्वेशन थर्ड बना। तो अब हम करेंगे क्या, देखेंगे by equation, by equation one and third, equation एक तथा तीन से जरा देखेंगे, यहां पर पी ऑफ यस, यस की जगह क्या रखना है हमको, E union E naught, S की जगह रख दिया, अब बाई एफ इक्वल टू कितना है, वन है। अब जरा देखेंगे यहां पर जो प्रॉपर्टी, जो हमारा एक रिमार्क था कि अगर ई और एफ का दोनों का इंटरसेक्शन अगर फाई है, ई और ई नॉट का इंटरसेक्शन फाई है, तो इसकी जो वैल्यू आती थी वह आती थी P of E by F plus probability of E naught by F, और यहाँ पर यह इक्वल टू वन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जरा देखेंगे E intersection E naught equal to क्या है, फाई है। तो यहाँ पर जरा देखेंगे यह क्या हो जाएगा, P of E naught by F, यानी घटना के न घटने की conditional probability equal to one minus P of E by F. तो इस तरह से प्रॉपर्टी थर्ड को भी हम प्रूव कर सकते हैं।